पहले 6 जनवरी को मेयर चुनाव हंगामे की भेट चड़ गया दूसरी बार 25 जनवरी को भी वही हुआ तीसरी बार 6 फरवरी को भी सियाशी शोरगूल की वज़े से मेयर चुनाव टल गया लेकिन अब नतीजे का वक्त करीब है चंद घंटे बाद ही साफ होने की उमीध है की दिल्ली में किसका मेयर होगा मुकाबला आप उमीदबार शैली ओपरोय और बीजेपी प्रत्याशी रेखा गुपता के बीच है मंगलबार को बीजेपी ने 105 पारशदों की बैठक की इस दोरान दिल्ली बीजेपी के कारेकारी अध्यक्ष न दावा किया की परिणाम चौकाने वाले होंगे दरसल बीजेपी मान रही है कि मेयर चुनाब में वो मैजिक नंबर तक भले ना पहुँच पाए लेकिन स्टैंडिंग कमिटी का अध्यक्ष उसी का होगा यानि मेयर पद की लड़ाई में एक तरह से बीजेपी ने हार मान ली है अब बीजेपी स्टैंडिंग कमिटी के चुनाब में आपको कड़ी टकर दे रही है मनोनित सदस्यों को वोटिंग अधिकार पर सुप्रीम कोट के फैसले के बाद अब चुनाब पूरे होने के आसार है अदालत ने कह दिया है कि मनोनित सदस्य वोट नहीं कर सकेंगे इसके बाद शनी बार को ही LG ने चुनाब करानी की मंजूरी दे दी आज मेयर के साथ साथ डिप्टी मेयर और स्टेंडिंग कमिटी के सदसयों का चुनाब भी हो जाएगा राम किंकर सिंग दिल्ली आज तक